Hello students, how are you? I hope you are fit and fine. Today we are going to learn second part of the lesson Joan of Arc. Joan of Arc का सेकंड पार्ट आज हम देखने वाले हैं। पहले पार्ट में हमने देखा था कि जो Joan of Arc है वो फ्रांस में रहने वाली सत्रह अठारह साल की एक लड़की है और वो चाहती है कि वो अपने देश के लिए, देश की ओर से इंग्लैंड और जर्मनी के जो लोग थे, जो सैनिक थे, उसके, उनके विरुद्ध लड़े। ओके, क्योंकि इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में तेरह सौ सैंतीस से लेके चौदह सौ फिफ्टी थ्री तक हंड्रेड साल का वॉर हुआ था, उसको हंड्रेड इयर्स वॉर भी कहते हैं। तो ये जो नाटक है 1429 में घटा है, जहाँ पे कैप्टन रॉबर्ट डी बॉड्रिकॉर्ट है, उसके पास वो जोन जाती है और कहती है कि उसे मिलिट्री में आना है और देश के, देश में, देश के साथ खड़ा रहना है, मतलब ब्रिटिशों के अगेंस्ट उसे लड़ना है। तो पहले पहले वो उसको पागल कहता है, है ना। वो उसको लगता है कि सैन्य में काम करना, सोल्जर बनना is not a child's play, मतलब कोई औरत लोगों का उसमें, लड़कियों का कुछ काम नहीं है। फिर भी वो इतनी फर्म है, वो चाहते हैं एट एनी कॉस्ट वो उस, उनके साथ काम करे और बहुत सारे लोग भी उस, उसको, उसको चाहते हैं, मतलब अगर वो आना चाहती है तो वो सारे उसके साथ रहने के लिए तैयार है। तो और वो चाहते हैं कि उसे कुछ घोड़े दिए जाए और थोड़े से एक जो फटा पुराना, मतलब पुराना एक आर्मर दिया जाए और वो डॉफिन के पास जाएगी। जो डॉफिन है फ्रांस का होने वाला एम्पेरर है, समझो जो होने वाला जो है उसको डॉफिन कहते हैं। तो डॉफिन के पास वो जाएगी और वो जो ऑर्लियान उनका जो शहर है जो ब्रिटिशों ने घेरा था, ब्रिटिशों ने कब्जा किया था, वो उसको फ्री करेगी, ऐसा वो उनको कहती है। तो यहाँ तक हम आए थे फर्स्ट पार्ट में, देखते हैं सेकंड पार्ट में क्या होता है।
तो वीडियो थोड़ी लंबी होगी, लेकिन अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आता है तो लाइक करो, शेयर करो and subscribe my channel. Okay, ठीक है। तो वो कहते हैं कि the Dauphin will give me all I need. अगर मुझे आप डॉफिन के पास भेजोगे, जो सम्राट होने वाला है नेक्स्ट, फ्रांस का जो प्रिंस है, वो मुझे दे देगा ऑल I need, जो मुझे कुछ चाहिए, to free Orleans, Orleans free करने के लिए। खाली मुझे आप, आप भर्ती कर लो और उनके पास भेज दो। ओके, तो रॉबर्ट क्या कहता है? शॉक्ड। ये सुनते ही रॉबर्ट शॉक्ड, मतलब उसको सरप्राइज, आश्चर्य होता है। टू फ्री ऑर्लियन, ऑर्लियन को फ्री करोगी तुम? जोन सिंपली, सीधे से बोलती, yes squire, squire yes. Squire मतलब हमने देखा है, जिसलिए पोस्ट है ये, K N I G H T knight है ना, K N I G H T, ये जो नाइट वर्ड है इसको हम करें, कहेंगे समझो सरदार होता है, सरदार के नीचे की पोस्ट स्क्वायर होती है। ये squire, three men will be enough for you to send with me. अगर मुझे मेरे साथ आप भेजना चाहो तो खाली तीन आदमी मुझे इनफ है, खाली तीन लोग मेरे साथ भेज दो। Polly and Jack have promised to come with me. और पॉली, पॉली एंड जैक, ये दो जो आदमी है, दो पर्सन है, उन्होंने मुझे प्रॉमिस किया है कि वो मेरे साथ आएंगे। तो रॉबर्ट कहता है, रॉबर्ट कैप्टन है, कैप्टन रॉबर्ट क्या कहता है? You mean Monsieur de Poligny, तुम्हारा कहना है मंस्चर डी पॉलिंजी। मंस्चर मतलब ये फ्रेंच वर्ड है, किसके लिए? फ्रेंच में सर या मिस्टर है ना। सर मतलब कोई भी, अ, रिस्पेक्टेड, हम उम्र से बड़े लोगों को कुछ ना कुछ तो कहते हैं, तो इंग्लिश में सर कहते हैं या मिस्टर कहते हैं। तो सर या मिस्टर के लिए फ्रेंच में मनस्चर कहते हैं, मनस्चर। मनस्चर डी पॉलिंजी, पॉली मतलब मनस्चर डी पॉलिंजी आपके साथ, तुम्हारे साथ आने के लिए तैयार है? जोन, या squire, squire yes. Jack will came will come willingly, Jack तो मेरे साथ विलिंगली आएगा, विलिंगली आएंगे मतलब, विलिंगली मतलब हैप्पीली, रेडीली।
खुशी से, pleasingly. He is a very kind gentleman, बहुत ही अच्छे है वो, दयालु है। एंड गिव्स मी मनी, मुझे पैसे देते हैं, to give to the poor, गरीबों में बांटने के लिए, गरीबों को देने के लिए जैक जो है वो मुझे पैसे देते हैं। I think, मुझे लगता है जॉन गॉडसेव will come, हो सकता है उनके साथ जॉन गॉडसेव भी आएँगे, डिक द आर्चर भी आएँगे, एंड देयर सर्वेंट्स, और डिक देयर द आर्चर के जो सर्वेंट्स है, है ना, सर्वेंट्स कौन, Joan of Honcourt and Julian, ये दोनों भी मेरे साथ आएँगे। There will be no trouble for you, आपकी कोई, आपको कोई तकलीफ नहीं, नहीं होगी squire. Hmm, I have arranged it all, ये सब मैंने अरेंज किया है, मतलब ये सारे लोग मेरे साथ आएँगे, आपको उनको मनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने अरेंज किया है। You have only to give the order, just आपको ऑर्डर देना है कि तुम लोग सब लोग इसके साथ जाओ, जोन के साथ जाओ, ऐसा जोन जो रॉबर्ट को कन्विंस करने की कोशिश करती है। तो रॉबर्ट क्या कहता है टू द स्टीवर्ड, उस स्टीवर्ड को, स्टीवर्ड मतलब उसके, अ, उसका जो पर्सनल समझो नौकर होता है, उसको क्या कहता है, is this true about Monsieur de Poligny, ये सही है क्या, ट्रू है मंस्चर डी पोलिंजी के बारे में, मतलब ये भी, अ, जोन के साथ, इस लड़की के साथ खुशी-खुशी जा रहा है, सही है। स्टीवर्ड क्या कहता है, ईगरली, ईगरली कहता है, उत्सुकता, yes sir, and about Monsieur de Metz too, और इनके साथ मंस्चर डी मेट्ज टू भी जा रहा है, मिस्टर डी मेट्ज भी जा रहा है। They both want to go with her, वो दोनों इस लड़की के साथ, मतलब जोन के साथ जाना चाहते हैं। रॉबर्ट क्या कहता है, गोज टू द विंडो, ये सुनते ही वो विंडो के पास चला जाता है, and shouts into the courtyard, और विंडो से कोर्टयार्ड में, मतलब जो आगे वाला आँगन है उसमें, अ, वहाँ देख के वो जोर से चिल्लाता है, send Monsieur de Poligny to me, will you, मतलब मेरे पास वो मंस्चर डी पोलिंजी को भेजो, भेजो ना, भेजते हो कि नहीं। यहाँ पे ये क्या है, क्वेश्चन टैग किया है, है ना। ही टर्न्स टू जोन, और वो जोन की तरफ मुड़ के कहता है, get out and wait in the yard, तुम बाहर जाओ और यार्ड में मैं इंतज़ार करो, देखता हूँ क्या क्या होता है।
Joan smiling brightly at him, वो हंस रही है रॉबर्ट को देख के, ब्राइटली मतलब हैप्पीली देखती है, हंसती है। राइट स्क्वायर, ठीक है। She goes out, ऐसा कह के वो बाहर जाती है। Robert to the steward, steward को कहता है गो विथ हर, उसके साथ जाओ। स्टे विद इन कॉल, और विद इन कॉल मतलब नियर, पास ही रहो, मतलब मैं अगर तुमको बुलाऊं तो तुम्हें सुन, अ, सुनाई देना चाहिए। तो stay within call and keep your eye on her, और उस पर नज़र रखो, उस पर ध्यान रखो। I shall have her up here again, उसको मैं फिर यहाँ बुलाऊंगा। ओके, तो स्टीवर्ड रिट्रीट्स हेस्टिली, और जो स्टीवर्ड है वो रिट्रीट्स हेस्टिली मतलब moves away in a hurry, जल्दी में वो पीछे मुड़ के चल देता है। Bertrand de Poligny a French guard, वो जो डी पोलिंजी है, मनस्चर डी पोलिंजी मतलब उसका नाम बर्ट्रांड है। बर्ट्रांड डी पोलिंजी ये फ्रेंच गार्ड है। एंटर्स, वो आता है, सैल्यूट्स कर, सैल्यूट करता है रॉबर्ट को एंड स्टैंड्स वेटिंग, और वहाँ पे वो इंतज़ार करते हुए खड़ा रहता है। रॉबर्ट क्या कहता है? She says, वो जो लड़की है जोन कहती है, यू तुम, मतलब बर्ट्रांड डी पोलिंजी तुम, जैक एंड डिक तीनों have offered to go with her, तुम तीनों ने उसको, उसको कहा है कि हम तुम्हारे साथ आएंगे। What for, किस लिए? Do you take her crazy idea of going to the Dauphin seriously? उसकी जो आइडिया है, do you take, वो आप तुम ले रहे हो क्या क्रेजी आइडिया? उसकी जो आइडिया है वो मैड आइडिया है, क्रेजी है, सिली आइडिया है। Going to the Dauphin, Dauphin के पास जाने की, जो सम्राट होने वाला है, अगर फ्रांस जीत जाता है तो जो, अ, फ्रांस का जो राजा है उसका जो बेटा है वो अभी होने वाला है, उसे डॉफिन, डॉफिन के पास जाने की जो बात कर रही है वो, वो क्रेजी है बात, उसको तुम सीरियसली ले रहे हो। पॉलिन जी स्लोली कहता है, there is something about her, उसमें कुछ है, उस लड़की में कुछ बात है। It may be worth trying, तो वो जो बात है हम ट्राई करने की कोशिश क्यों नहीं करेंगे, करने लायक है, कोशिश करनी चाहिए हमें। रॉबर्ट कहता है, ओ come on Polly, Polly come on, क्या बात कर रहे हो? You must be out of your mind, होते तुम भी क्रेजी हो गए हो, आउट ऑफ योर माइंड, पागल हो गए हो तुम, तुम्हारा दिमाग ठीक नहीं है। तो पॉलिन जी अनमूव्ड, लेकिन वो टस से मस नहीं होता है, ऐसा कहते हुए भी बिल्कुल वो हिलता नहीं है अपनी जगह से। What is wrong with it, इसमें क्या गलत है? The Dauphin is in Chinon. Dauphin जो है, हमारे जो प्रिंस है वो शिनॉन में है। शिनॉन एक शहर है एक फ्रांस में। देखो यहाँ पे Chinon, one of the cities in France where royal family resided, जहाँ पे रॉयल फैमिली मतलब वो राजा रानी उसके बेटे वगैरह रहते थे। During the hundred years war, जो हंड्रेड वॉर, हंड्रेड ईयर्स का वॉर चला उस दौरान the Dauphin took refuge in Chinon, और उन्हें उसने क्या, डॉफिन ने क्या किया था, शिनॉन में रिफ्यूज मतलब पनाह ली थी। तो वो डॉफिन जो है शिनॉन में है, लाइक अ रैट, एक चूहे की तरह, इन अ कॉर्नर, जो चूहा डर के कॉर्नर में भागता है, except that he won't fight, वो लड़ नहीं रहा है फ्रांस की तरफ लड़ने के बजाय वो चूहे के माफिक एक कॉर्नर में, जैसे चूहा जाके कॉर्नर में छुप जाता है, वैसे वो शिनॉन में छुपा है डॉफिन, और तुम उसके पास जा रहे हो। The English will take Orleans, the English, जो इंग्लिश जो सोल्जर्स है वो ऑर्लियंस जीतने वाले हैं, वो जीतेंगे। He will not be able to stop them, और वो जो डॉफिन है वो उनको रोक नहीं पाएगा, ब्रिटिश सैनिकों को रोक नहीं पाएगा, वो ऑर्लियंस, ब्रिटिश लोग ऑर्लियंस जीत के रहेंगे। तो वो जो लड़की कह रही है वो पागल की तरह लड़की कुछ भी कहती है, तो तुम उसको सीरियसली मत लो। ओके, तो आई होप आपको यहाँ तक अच्छी तरह समझ में आया होगा। तो अगर ये, आ, आपको अच्छी तरह समझा है तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर का समझो हम एक्सरसाइज ले लेंगे। समझो ये पैसेज आता है तो इस पे किस तरह के क्वेश्चंस, vocabulary, किस तरह के ग्रामर के सेंटेंस होंगे वो हम देखेंगे। तो क्वेश्चन किस तरह का रहेगा, क्वेश्चन समझो read the following passage and do the activities. 10 marks लिए क्वेश्चन रहेगा। A one simple factual activity, कौन सी एक्टिविटी रहेगी समझो। One, write if the following statements are true और फॉल्स। नीचे दिए हुए जो स्टेटमेंट्स है वो ट्रू है या फॉल्स है हमें लिखना है। इफ फॉल्स करेक्ट इट. और कभी-कभी पूछा जाता है कि अगर फॉल्स गलत है तो उसको करेक्ट करके लिखना है। ओके, टू मार्क्स के लिए क्वेश्चन रहेगा। One, Joan wants to free Orleans. Joan चाहती थी कि ऑर्लियन को फ्री करे, ये ट्रू है। Second, Squire Jack is very kind gentleman, तो ये भी ट्रू है। Third one, the name of the French guard is Robert. जो फ्रेंच गार्ड था उसका नाम रॉबर्ट था, तो ये फॉल्स है। तो फिर the name of the French guard is Bertrand de Poligny. Fourth one, the Dauphin is in Orleans, false. तो करेक्ट क्या है? The Dauphin is in Chinon. Okay, second type समझो ऐसा रहेगा, complete the statements based on the extract. हमें जो सेंटेंस दिए हैं वो हमें कंप्लीट करके लिखने हैं, पैसेज अच्छी तरह से पढ़ के। समझो Squire Jack is a very kind gentleman and dot dot dot, तो ये सेंटेंस हमें पैसेज पढ़ के कंप्लीट करना है। Squire Jack is very kind gentleman and gives me, me मतलब किसको, जोन को, money to give to the poor. Second, persons ready to go with Joan were. Joan के साथ जाने के लिए कौन-कौन से पर्सन्स लोग तैयार थे? तो persons ready to go with Joan were Polly, Monsieur de Poligny, Jack, John Godsave, Dick the Archer and their servants, Joan of Honcourt and Julian. Third, Robert goes to the window and calls. Roberts window के पास जाता है बुलाता है, किसको बुलाता है? डॉट डॉट, किसको बुलाता है? Robert goes to the window and calls Monsieur de Poligny. Fourth one, persons who offer to go with Joan were. तो जोन के साथ कौन-कौन जाना चाहता था? Were persons who offer to go to Joan were Polly, Jack and Dick. Okay, third question किस तरह का रहेगा समझो, find out who said the following statements to whom. तो जो नीचे स्टेटमेंट दिए हैं वो किसने किससे कहा है। Okay, you mean Monsieur de Poligny, तो ये क्वेश्चन किसने पूछा है? तो Robert ask this question to Joan. Get out and wait in the yard, ये किसने किससे कहा? Robert said this to Joan. There is something about her, उसमें कुछ बात है, वो कोई, वो, ये कौन कहता है? Poligny said this to Robert. Oh come on Polly, you must be out of your mind. क्या बात कर रहे हो पॉली, तुम्हें लगता है शायद दिमाग सटिया गया है, ओके, पागल हो गए हो तुम। Robert said this to Poligny. Fourth question समझो कैसा रहेगा, what whom do the underlined pronouns stands for. नीचे सेंटेंस दिया है, समझो यहाँ पे Polly and Jack have promise to come with me, यहाँ पे मी जो प्रोनाउन है इसके अंडरलाइन किया है, तो ये मी किसके लिए है? तो ये जोन के लिए, क्योंकि ये जोन ने कहा है, तो मी मतलब Joan. He is very kind gentleman, वो बहुत ही दयालु जेंटलमैन है, तो ही, ही किसके लिए है? स्क्वायर जैक के लिए है। They both want to go with her, वो दोनों उसके साथ जाना चाहते हैं। दे, दे मतलब दोनों कौन है? Monsieur de Poligny and Monsieur de Metz. Fourth one, you must be out of your mind. You, यहाँ पे यू को, किसको बोला है? पॉलिंजी को। फिफ्थ क्वेश्चन समझो, was the Dauphin fit to be prince and heir. जो डॉफिन है वो प्रिंस बनने के लिए और वारिस बनने के लिए, हेयर मतलब वारिस बनने के लिए फिट है क्या? तो नो। क्यों नो? क्योंकि वो तो जाके शिनॉन में छिपा बैठा था लड़ने के बजाय। The Dauphin was not fit to be prince and heir. Okay. A two, A two में किस तरह क्वेश्चन रहेगा? कॉम्प्लेक्स फैक्चुअल एक्टिविटी, ये दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन रहेगा। तो क्वेश्चन समझो ये थोड़ा सा डिस्क्रिप्टिव होगा, इसका आंसर हमें ढूंढ के लिखना है। Name the persons needed by Joan to free Orleans. Orleans को फ्री करने के लिए जोन को कौन, किस किस आदमियों की जरूरत थी? Joan needed the persons to free Orleans, कौन? Bertrand de Poligny, Squire Jack, John Godseff, Dick the Archer and their servants, Joan of Honnecourt and Julian.
ए थ्री ए थ्री में क्या होगा? Activity based on vocabulary vocabulary पे बेस एक्टिविटी होगी टू मार्क्स के लिए। तो समझो किस तरह क्वेश्चन रहेंगे। First classify the following words into adjectives and nouns and complete the table given below. तो समझो यहाँ पे हमें kind, money, servants, yard, crazy, guard, true, shocked ऐसे आठ वर्ड दिए हैं। इसको हमें एडजेक्टिव और नाउन्स में क्लासिफाई करना है। कौन सा वर्ड एडजेक्टिव है और कौन सा वर्ड नाउन है। तो समझो काइंड, क्रेजी, ट्रू, शॉक्ड ये चार वर्ड एडजेक्टिव है। मनी, सर्वेंट्स, यार्ड, गार्ड ये चार वर्ड्स नाउन्स है। ओके, सेकंड क्वेश्चन इसमें कैसा रहेगा? Pick out four adverbs, adverbs of manner from the passage. हमें पैसेज में से एडवर्ब्स ऑफ मैनर ढूंढ के रखना है, ढूंढ के लिखना है। तो एडवर्ब्स ऑफ मैनर जो होता है वो मोस्टली एल वाई सफिक्स होता है उसको, एल वाई। देखो simply, willingly, brightly, hastily, seriously, slowly. Third question कैसा रहेगा? From the extract find what the following are compared to and why so. हमें एक्सट्रैक्ट में से ढूंढ के लिखना है कि किसकी कंपैरिजन, किसका कंपैरिजन किससे किया है और क्यों। समझो the dolphin in Chinon is like, जो शिनॉन में डॉल्फिन छुपा बैठा है वो किस तरह का है, कैसा है वो, लाइक डॉट डॉट डॉट। तो हमें ये कंप्लीट करके लिखना है, कंपैरिजन लिखना है हमें। The dolphin in Chinon is like a rat in a corner. जो कॉर्नर में छिप के बैठा हुआ जो रैट होता है, चूहा होता है, उस तरह से वो डॉल्फिन है। क्यों? For rat in corner gives up. Corner में जाके जो बैठता हुआ जो चूहा है वो सारे अपने प्रयत्न छोड़ देता है। लाइक that, उस तरह से ही टू, वो भी डॉल्फिन भी हैड गिवन अप, उसने सब अपने प्रयत्न छोड़ दिए थे। And refuse to save Orleans, और ऑर्लियन को उसने बचाने से इनकार किया था। चार नंबर का क्वेश्चन कैसा रहेगा? Make sentences of your own using the words expressions given below. हमें समझो यहाँ पे दो वर्ड और दो फ्रेजेस दिए हैं, वो हमें खुद के सेंटेंस में लिखने हैं। Shocked, willingly, keep one's eye on, out of one's mind. तो हमें ये खुद के सेंटेंस में लिखने, ना कि पैसेज में देख के वो सेंटेंस।
सेंटेंस लिखना नहीं है। पैसेज में देख के जिस सेंटेंस में शॉक्ड है, विलिंगली है, वो सेंटेंस हमें जैसे कि तैसे लिखने नहीं है। हमें खुद से वो वर्ड्स अपने सेंटेंस में यूज़ करके लिखने हैं। शॉक्ड मतलब she noticed his shocked expression, उसने क्या किया, उसके शॉक्ड एक्सप्रेशन देखे। Okay, willingly, we willingly accept it, हम क्या करते हैं, विलिंगली खुशी से इसको एक्सेप्ट करते हैं। कीप वंस आई ऑन मतलब नज़र रखना। Please keep an eye on my bag, मेरी बैग पे नज़र रखो, ध्यान रखो। आउट ऑफ वंस माइंड मतलब पागल होना। She was out of her mind with grief, वो दुख से पागल हो गई थी। Fifth one, pick out the words ending in I N G form. हमें कौन से वर्ड लिखने हैं I N G form से एंडिंग होने वाले, from the passage and classify them, और उसको क्लासीफाई करना है इनटू जिरंड्स एंड पार्टिसिपल्स। मतलब वो I N G form जो एंडिंग में है, जो वर्ड्स है वो हमें ढूँढने हैं, उसमें से कौन से वर्ड जिरंड है और कौन से पार्टिसिपल्स है, ये हमें लिखना है। तो पहले समझ, समझ लेते हैं कि जिरंड्स क्या होता है। जिरंड्स ये एक, gerund is an I N G form of verb used as noun. I N G form वाला जो वर्ब होता है उसको हम नाउन करके यूज करते हैं, तो उसको जिरंड कहते हैं। और पार्टिसिपल मतलब यहाँ पे प्रेजेंट पार्टिसिपल, आईएनजी फॉर्म जो होता है उसको प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं। तो ING form of verb used in continuous tense, continuous tense में जो यूज किए जाते हैं आईएनजी फॉर्म वाले वर्ब, उसको हम पार्टिसिपल्स मतलब प्रेजेंट पार्टिसिपल कहते हैं। तो हमें पैसेज में ढूंढ के लिखना है। देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे स्माइलिंग हंस रही है, मतलब यहाँ पे एक्शन कंटिन्यू हो रही है, तो ये पार्टिसिपल है। ओके, बाद में देखो यहाँ पे सैल्यूट्स एंड स्टैंड्स वेटिंग, वो आता है, सैल्यूट करता है और खड़ा रहता है, कैसे वेटिंग, ये जिरंड है। ओके, स्टैंड्स कैसे वेटिंग, राह देखते हुए, ये जिरंड है। बाद में यहाँ पे और एक, हाँ, आइडिया ऑफ गोइंग, आइडिया कैसे आइडिया, गोइंग जाने की, ये भी जिरंड है। और इट मे बी वर्थ, हमें ये वर्थ है, किसके वर्थ, कैसे वर्थ है, तो ट्राइंग, ट्राई करने का, ट्राई करने की, तो ट्राइंग ये भी जिरंड है। तो हमें क्वेश्चन पूछा था कि पैसेज में आईएनजी फॉर्म वाले वर्ड ढूंढो और कौन से जिरंड है और कौन से पार्टिसिपल्स है वो हमें लिखने के लिए कहा था। तो सॉरी, देखो यहाँ पे जिरंड्स और पार्टिसिपल्स, वेटिंग, गोइंग, ट्राइंग, ये हमारे जिरंड्स है, पार्टिसिपल स्माइलिंग है। सिक्स्थ वन कैसा रहेगा? Pick the odd man out from the following words. तो हमें नीचे दिए जो वर्ड्स है उसमें से ऑड वर्ड कौन सा है वो हमें लिखना है। सिंपली, विलिंगली, पॉली और सीरियसली। यहाँ पे पॉली जो है वो ऑड है, इस चारों में न बैठने वाला है। पॉली क्या है? दिस इज अ नाउन। ये पॉली मतलब पॉलिन जी का नाउन है, ये नाम है। The other words are adverbs. हमने अभी देखा कि एल वाई से एंड होने वाला वर्ड मोस्टली एडवर्ब होता है। Second, to free, to give, to me, to go. यहाँ पे ऑड कौन है? तो ये पे टू मी, मतलब ये मी जो है दिस इज अ प्रोनाउन, ये प्रोनाउन है। और जो अदर वर्ड्स है to free, to give, to go, the other words are verbs. Okay, seventh question कैसा रहेगा? Use the following words in separate sentences. हमें जो नीचे काइंड और ऑर्डर ये दो वर्ड दिए हैं उसके हमें दो दो सेंटेंस लिखने हैं with the words having different meaning. मतलब काइंड के दो मीनिंग होने चाहिए, ऑर्डर के दो मीनिंग होनी चाहिए, और इस दो मीनिंग वाले दो दो सेंटेंस हमें बनाने हैं। समझो काइंड, काइंड के दो मीनिंग कौन से है तो उसको हम दो सेंटेंस में लिखेंगे। A kind word is never lost. Kind मतलब दयालु है ना, दयालु वाले वर्ड्स कभी भी जाया नहीं जाते, वेस्ट नहीं होते। Crane is a kind of a bird. Crane जो होता है एक प्रकार का बर्ड है, तो मतलब यहाँ पे दयालु, यहाँ पे प्रकार, काइंड, टाइप, ऐसे दो अलग-अलग मीनिंग है। ऑर्डर के दो मीनिंग कौन से है? One, the books are in alphabetical order. जो किताबें रखी है वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर है। ऑर्डर मतलब क्रम। I ordered for a pizza, मैंने पिज्ज़ा को ऑर्डर किया, यहाँ पे ऑर्डर करना, ये दोनों अलग-अलग मीनिंग वाले वर्ड्स है। एट, एट कैसा रहेगा समझो, pick out two compound words from the passage. हमें पैसेज में से दो कंपाउंड वर्ड लिखने हैं। कंपाउंड मतलब, मतलब क्या होता है? कंपाउंड वर्ड ऐसा होता है उसमें से दो वर्ड से बने होते हैं। समझो जेंटल और मैन, ये दोनों वर्ड से जेंटलमैन हुआ है। God save, God save, court yard, court yard, within, within, something, something. Okay, Write the prefix un, U N, to make antonyms of any two words from the passage. हमें पैसेज में से कोई भी दो वर्ड ऐसे लिखने हैं जिसके आगे हम यू एन लगा के एंटोनिम बना सकते हैं। समझो विलिंगली, विलिंगली का अपोजिट अनविलिंगली, तो पैसेज में विलिंगली वर्ड था, उसके अब हमने आगे हमने यू एन लगा के उसको अपोजिट बना दिया। Kind, unkind, able, unable. Ninth question कैसा रहेगा समझो, correct the spellings of the following words. कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि हमें समझो वर्ड दिए जाते हैं उसमें स्पेलिंग उसका मिस्टेक होता है, तो हमें ढूंढ के अच्छी तरह से करेक्ट करके लिखना है। समझो मॉन्स्टर का स्पेलिंग जो को यहाँ पे आई जो ओमिट किया था, यहाँ पे आई मिसिंग था, मॉन्स्टर। रिट्रीट, रिट्रीट में आई देखो यहाँ पे आई नहीं होना चाहिए, यहाँ पे ई होना चाहिए। रिट्रीट हमें ढूंढ के अच्छी तरह से लिखना है। शिनॉन, इसका प्रोनाउंसिएशन शिनॉन होता है लेकिन यहाँ पे सी होना चाहिए। एक्सेप्ट, यहाँ पे एक्सेप्ट में ई मिसिंग है। Okay, match the following nouns with their adjectives. जो यहाँ पे हमने ए एक ए पार्ट में काइंड, क्रेजी, फ्रेंच और यूअर ये चार एडजेक्टिव दिए हैं। बी में गार्ड, माइंड, जेंटलमैन, आइडिया ये चार नाउन दिए। हमें यहाँ पे एक दूसरे को ज्वाइन करना है। तो एग्जाम में बहुत सारे बच्चे ऐसे ज्वाइन करते हैं लाइन खींच के, ऐसे ज्वाइन नहीं करना है। Kind gentleman, crazy idea, French guard, your mind, ऐसे लिखना है हमें। ओके, ट्वेल्थ क्वेश्चन कैसा रहेगा, find the meanings of the following word. हमें जो वर्ड दिया जाएगा उसका हमें मीनिंग लिखना है खुद से, और, और इसके और किस तरह से पूछा जाएगा, give one word for the following words. जो हमने नीचे वर्ड्स दिए हैं उसके लिए पैसेज में से ढूंढ के लिखना है। देखो यार, फ्रेंच वर्ड फॉर मिस्टर और सर, मिस्टर और सर के लिए फ्रेंच वर्ड कौन सा है, तो मनस्चर है। तो ऐसे भी लिख सकते हैं, लेकिन कभी-कभी मनस्चर यहाँ पे दे, दे देंगे, मनस्चर का मीनिंग हमें लिखना पड़ेगा। क्या, फ्रेंच वर्ड फॉर मिस्टर और sir. Okay, near enough to be called, ये फ्रेज है, इसका मतलब विद इन कॉल है। केयरफुली ऑब्जर्व समवन, ये फ्रेज है, मतलब इसका मतलब to keep one's eye on, ये फ्रेज है। Moves away in a hurry, ये फ्रेज है, पैसेज में कौन सी फ्रेज है, retreats hastily. To be crazy, ये फ्रेज है, तो इसका मतलब out of one's mind. Used as way of advising, ये worth. Okay, not affected by emotion और एक्साइटमेंट मतलब unmoved. One of the cities in France where royal family resided, royal family जहाँ पे रहती थी ऐसा फ्रांस का एक शहर Chinon. A wonderful event that seems impossible happens caused by God. एक वंडरफुल इवेंट है वो, अ, इम्पॉसिबल है हैपन, अ, घटने के लिए, लेकिन वो गॉड की वजह से घटती है, इसको कहते हैं मिरेक-, मिरेकल। बाय देखो थोड़ा सा, अ, 1 2 3 ये तीनों जो वर्ड है बाय मिस्टेक नेक्स्ट पैसेज के है, यहाँ पे गलती से आए हैं, लेकिन ठीक है, अ, समझ लो, अ, अगले पैसेज में आपको यूजफुल रहेंगे। हैव इंस्पायर्ड एंड मोटिवेटेड ये फ्रेज है, put fire into one. Expression of being tired, view है ना, थके हुआ, थका हुआ expression view. Okay, 13 question कैसा रहेगा? Give synonyms similar words for the following from the passage. तो हमें जो कुछ वर्ड दिए उसके लिए सिमिलर वर्ड पैसेज में ढूंढ के लिखने हैं। सरप्राइज्ड, शॉक्ड, ये शॉक्ड हमें पैसेज में ढूंढ के लिखना है। Happily, readily, pleasingly, willingly, keenly, eagerly, problem, difficulty, worry, trouble, happily, cheerfully, brightly, mad, silly, foolish, crazy, defeated, beat, frightened, oh cowed, anyway, anyhow, hesitating, wavering. 14 question कैसा रहेगा? Give antonyms opposite words, antonym मतलब opposite words for the following from the passage. Call मतलब बुलाना, अपोजिट सेंड भेजना, cruel, kind, the rich, the poor, take, give, false, true, madam, sir, come in, get out, wrong, right, exits, enters, nothing, something, insufficient, enough, masters, servants, peace, trouble, leave, stay, retreat, पीछे हटना, मार्च, एडवांस, आगे जाना, प्रोसीड, मूव ऑन, हिलना मतलब वहाँ से आगे निकलना, वेटिंग, राह देखना।
और किस तरह का क्वेश्चन रहेगा इसमें? फिफ्टीन समझो, गिव और make noun verb adjective adverb forms. तो हमें noun verb adjective adverb forms लिखने हैं। तो देखो यहाँ पे नाउन वर्ब एडजेक्टिव एडवर्ब का हमने एक चार्ट बनाया है। पैसेज में जितने सारे वर्ड्स आए हैं कि जिसके फॉर्म्स हो सकते हैं, ऐसे हमने लिखे यहाँ पे कवर किए हैं। Noun freedom, verb free, adjective free, adverb freely. Noun promise, verb promise, adjective promising, adverb नहीं है। Meanness noun, verb mean, adjective meaningful, adverb meaningfully. Noun will, verb will, adjective willing, adverb willingly. Kindness noun, verb kindle, adjective kind, adverb kindly. Money noun, इसका वर्ब नहीं है, एडजेक्टिव मॉनिटरी, एडवर्ब नहीं होता है। Gift noun, give verb, given, adjective adverb नहीं होता है। पॉवर्टी नाउन, इसका वर्ब नहीं है, poor adjective, poorly adverb. Thinker noun, think verb, thinking adjective, adverb नहीं है। Trouble noun, trouble verb, troublesome adjective, adverb नहीं होता है। Arrangement noun, arrange verb, adjective adverb नहीं होता है। Order noun, order verb, orderly adjective, adverb नहीं होता है। ट्रू एडजेक्टिव, ट्रूली एडवर्ब, इसका नाउन और वर्ब नहीं होता है। Shout noun, shout verb, adjective adverb नहीं होता है। Wait noun, wait verb, adjective adverb नहीं होता है। Brightness noun, brighten verb, bright adjective, brightly adverb. Right noun, right verb, right या rightful adjective, right adverb. Haste noun, hasten verb, hasty adjective, hastily adverb. Retreat noun, retreat verb, इसका एडजेक्टिव एडवर्ब नहीं होता है। सैल्यूट नाउन, सैल्यूट वर्ब, इसका एडजेक्टिव एडवर्ब नहीं होता है। ऑफर या ऑफरिंग नाउन, ऑफर वर्ब, इसका एडजेक्टिव एडवर्ब नहीं होता है। क्रेजीनेस नाउन, इसका वर्ब नहीं होता है। Crazy adjective, crazily adverb.
सीरियसनेस नाउन वर्ब नहीं होता है, serious adjective, seriously adverb. Wrong noun, wrong verb, wrong या रॉन्गफुल एडजेक्टिव, रॉन्गफुली, रॉन्ग या wrongfully adverb. Like noun, like verb, likeable adjective, likely adverb. Exception noun, except verb, exceptional adjective, exceptionally adverb. Fighting या फाइटर नाउन, फाइट वर्ब, यहाँ पे इसका एडजेक्टिव एडवर्ब नहीं होता है। Ability noun, enable verb, able adjective, ably adverb. Question number 4, do as directed. ये ग्रामर का सेंटेंस हो, ग्रामर के सेंटेंस होंगे इसमें। ओके, 2 मार्क्स के लिए। Suppose first, 3 men will be enough, add a question tag. Add a question tag के लिए हमें सेंटेंस जैसे कि तैसे लिखना है। 3 मेन विल बी इनफ, यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब मॉडल ऑक्सिलरी कौन है, विल है, ये अफर्मेटिव सेंटेंस है करके हमने विल का वोंट नेगेटिव फॉर्म लिखना है हमें, वोंट। और थ्री मेन, थ्री मेन के लिए प्रोनाउन दे, दे का टी स्मॉल है, question mark. Next, Polly and Jack have promised to come with me. इस सेंटेंस में हमें use both dot dot and और not only dot dot but also, दोनों में से, अ, कोई भी पूछा सक-, पूछे सकते, पूछ सकते हैं। ओके, तो देखो यहाँ पे पॉली एंड जैक, पॉली और जैक ये दो नाउन जो है एंड ने जोड़े हैं। ओके, एंड ने जोड़े हैं, तो हमें समझो बोथ एंड यूज करना है, तो एंड तो रेडीमेड है ही इधर ऑलरेडी यहाँ पे है, तो जैक ये नाउन, ये नाउन के पहले एंड है, तो मतलब पॉली के पहले बोथ आना चाहिए। Both Polly and Jack have promise to come with me. Okay, अभी नॉट ओनली बट ऑल्सो कैसे यूज करना है, तो जहाँ पे एंड है, जहाँ पे एंड वहाँ हमें नो बट ऑल्सो लिखना है। बट ऑल्सो के बाद जैक, जैक ये नाउन है, नाउन के पहले बट ऑल्सो, तो पॉली के ये पॉली नाउन के पहले नॉट ओनली आएगा। Not only Polly but also Jack have promise to come with me. Third one, Squire Jack will come willingly. Squire Jack है, जैक जो है वो विलिंगली खुशी खुशी आएँगे। तो frame W H question to get the underlined part as an answer. हमें स्क्वायर जैक के नीचे अंडरलाइन किया है, तो ये पार्ट मतलब स्क्वायर जैक ये जो नाउन है वो आंसर आना चाहिए, ऐसा हमें डब्ल्यू एच क्वेश्चन बनाना है।
तो कौन आएगा खुशी खुशी? तो उसका आंसर आएगा जैक, स्क्वायर जैक। तो कौन, कौन के लिए इंग्लिश में हु है, हु विल, हु यहाँ पे लिखना है क्योंकि हु का आंसर ये आना वाला, ये आने आएगा। Who will come willingly question mark, खुशी खुशी कौन आएगा? इसका आंसर है squire Jack. He is a very kind gentleman, make negative, ये अफर्मेटिव है, हमें निगेटिव बनाना है। तो हमें निगेटिव कैसे बनाना है? देखो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, इसके बाद नॉट लिखना है। निगेटिव बनाने के लिए नॉट वर्ड आना चाहिए। और आगे जो समझो यहाँ पे एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव, इस एडजेक्टिव के अपोजिट अनकाइंड या क्रूअल, काइंड के अपोजिट अनकाइंड या cruel. He is not a very unkind और cruel gentleman. Okay, I think John Godsew will come, मुझे लगता है जॉन गॉडसेव आएगा। Identify the subordinate clause and name it. तो इसमें सबॉर्डिनेट क्लॉज कौन है? क्लॉज मतलब क्या होता है? जो बड़ा सेंटेंस होता है उसमें जो छोटे-छोटे सेंटेंस रहेंगे उसको हम क्लॉज कहेंगे। तो यहाँ पे दो क्लॉज हमें ढूंढना है, एक मेन क्लॉज होना चाहिए और दूसरा सबॉर्डिनेट। सबॉर्डिनेट मतलब मेन क्लॉज पे डिपेंड होने वाला। समझो आई थिंक, मुझे लगता है, इससे पूरा मीनिंग निकलता है, कंप्लीट सेंस होता है इसमें। आई थिंक ये मेन क्लॉज है, मुझे लगता है। क्या लगता है? क्या, तो क्या क्या आंसर आए ये John Godsew will come, John Godsew आएँगे, ये सबॉर्डिनेट नाउन क्लॉज है। देखो आई थिंक मुझे लगता है, क्या, व्हाट, क्या लगता है? मुझे मेरे हाथ में ये पेंसिल है, क्या है? पेंसिल, तो पेंसिल ये नाउन है, है ना। वर्ड के लिए नाउन और क्लॉज के लिए noun clause, subordinate noun clause, क्योंकि ये मेन क्लॉज पे डिपेंड है। Okay, there will be no trouble for you, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। यहाँ पे इसमें ऐड अ क्वेश्चन टैग, यहाँ पे क्वेश्चन टैग करना है यहाँ पे, लेकिन ये निगेटिव सेंटेंस है, नो आया है। There will be no trouble for you comma, ये निगेटिव करके हमने क्या करना है, ये सेंटेंस अफर्मेटिव, इसका क्वेश्चन टैग होगा। विल, देयर ने शुरुआत की है तो वैसे ही लिखना है, देयर, देयर का टी स्मॉल होना चाहिए, there. Okay, Polly and Jack have promised to come with me, rewrite using that, हमें दैट यूज करके लिखना है। देखो स्ट्रक्चर ध्यान में रखो कैसे लिखा है। देखो Polly and Jack have promised, Polly और जैक ने प्रॉमिस किया है, ये टू निकाला, दैट, दैट क्या प्रॉमिस किया है, दैट दे, दे मतलब ये both Polly and Jack, they will come with me. Okay, structure ध्यान में रखो।
You have only to give the order, तुम्हें खाली हमें ऑर्डर देनी है। रीराइट यूजिंग नथिंग, इसमें हमें नथिंग यूज करना है। तो कैसे यूज किया देखो, यू हैव ऐसे लिखा है हमने, यू हैव ओनली निकाला है यहाँ पे, ओनली निकाला है। You have to do nothing, to do nothing but, ये चार वर्ड हमने लिए यहाँ पे। ओनली टू निकाला, टू डू नथिंग बट ये वर्ड लिए, give the order. Okay, I have arranged it all, तो ये rewrite as future perfect tense, future perfect tense करके लिखना है हमें। सब्जेक्ट, फ्यूचर परफेक्ट टेंस का फॉर्मूला क्या है? सब्जेक्ट प्लस शाल या will plus have plus V three plus O. हमें फॉर्मूला याद होनी चाहिए सब, तभी हमें आएंगे। सब्जेक्ट आई है हमारा, आई के बाद शाल या विल लिखना है, तो आई के बाद शाल आता है, आई शाल, बाद में हैव, यहाँ पे हैव ऑलरेडी है, बाद में वी थ्री अरेंज्ड, ये वी थ्री है, it all. Okay, is this true about Monsieur de Poligny? Monsieur de Poligny के बारे में सच है क्या? क्वेश्चन मार्क दिया है। तो हमें मेक एसर्टिव, एसर्टिव करके लिखना है। एसर्टिव का फॉर्मूला क्या होता है? S plus V plus O, subject plus verb plus object. तो पहले सब्जेक्ट आना चाहिए। देखो ये वर्बल क्वेश्चन है, यहाँ पे इज शुरुआत में आया है, उसे हम दिस के बाद लिखेंगे। This is, this is, okay, ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब आया यहाँ पे। ये जो सेंटेंस है ये अफर्मेटिव है, तो अफर्मेटिव क्वेश्चन का हमें निगेटिव बना सकते, निगेटिव असर्टिव बना सकते हैं। दिस इज नॉट ट्रू, ये सच नहीं है about Monsieur de Poligny. Okay, they both want to go with her, वो दोनों उसके साथ जाना चाहते हैं। Underline the non finite verb, इसमें नॉन फाइनाइट वर्ब कौन है? नॉन फाइनाइट वर्ब को इन्फिनिटिव भी कहते हैं। तो इन्फिनिटिव कैसा होता है? Infinitive is equal to to plus verb. देखो यहाँ पे टू प्लस वर्ब कौन है? टू, टू गो, तो इसको हम इन्फिनिटिव भी कहते हैं और नॉन फाइनाइट वर्ब भी कहते हैं। Okay, twelfth, send Monsieur de Poligny to me, Monsieur de Poligny को मेरे पास भेज दो। Identify the type of sentence, ये टाइप ऑफ सेंटेंस कौन सा है? तो मेरे पास भेज दो, इसका मतलब ये ऑर्डर किया है, ऑर्डर दिए इसको बस भेज दो करके, तो ये ऑर्डर के लिए इंपेरेटिव सेंटेंस कहते हैं, imperative sentence.
Get out and wait in the yard, बाहर जाओ और वेट करो। इसका ऐड अ क्वेश्चन टैग। तो ये गेट आउट बाहर जाओ, ये ऑर्डर है, इंपेरेटिव सेंटेंस है। इंपेरेटिव सेंटेंस का हमें क्वेश्चन टैग करना है। सेंटेंस हमें वैसे ही वैसे लिखना है। Get out and wait in the yard comma और आगे लिखना है विल यू, मतलब इंपेरेटिव सेंटेंस, इंपेरेटिव सेंटेंस हो अगर होगा तो उसको हम क्वेश्चन, अ, क्या टैग विल यू होगा। ओके, गो विथ हर, उसके साथ जाओ, मेक एसर्टिव, ये इंपेरेटिव सेंटेंस है, हमें एसर्टिव करके, अ, करके लिखना है। एसर्टिव कैसा होता है? S plus V plus O, है ना, सब्जेक्ट प्लस वर्ब होता है। तो ये वर्ब है, सब्जेक्ट कहाँ पे है? तो या इंपेरेटिव सेंटेंस में जाओ, इंपेरेटिव सेंटेंस में वर्ब जो, सॉरी सब्जेक्ट जो होता है यू होता है, यू यहाँ पे इनविजिबल है, यू इनविजिबल है, यू गो विथ हर ऐसा होता है, लेकिन हम यू बोलते नहीं है, तो उसका हम एसर्टिव में लिखना है यहाँ पे यू, बाद में शुड या मस्ट, शुड या मस्ट लिखना है, दोनों में से एक लिखना है। Go with her, you should go with her, you must go with her, इस तरह से होगा। You shall have her up here again, sorry I, मैं उसको फिर वापस बुलाऊँगा। ऐड अ क्वेश्चन टैग, तो क्वेश्चन टैग हमने अभी दे, दो, दो तीन सेंटेंस देखे हैं, सेंटेंस वैसे ही लिखना है। I shall have her up here again, comma देना है, ये अफर्मेटिव है करके हमें हेल्पिंग वर्ब मॉडल ऑक्सिलरी जो है उसका हम निगेटिव लिखेंगे। शाल का निगेटिव शांट, देखो शांट लिखा है, shan't I question mark. The steward retreats hastily, stewards hastily पीछे जाता है। Underline the verb and state its tense, इसमें वर्ब कौन है वो लिखना है और उसका टेंस कौन सा है। The steward subject, subject verb retreats, तो रिट्रीट से वर्ब है और ये है simple present tense. Do you take her crazy idea of going to the dolphin seriously? उसकी जो क्रेजी आइडिया है डॉल्फिन के पास जाने की, वो सीरियसली ले रहे हो क्या? Question mark. Underline the gerund verbal noun, इसमें हमें जिरंड कौन है ये ढूंढना है। तो जिरंड क्या होता है? जिरंड ये V I N G form used as noun होता है। तो do you take her crazy idea, उसकी आइडिया कौन सी? गोइंग, जाने की। तो ये गोइंग जो है ये जिरंड है, gerund going.
There is something about her, उसमें कुछ बात है। Rewrite as verbal, yes no type, rhetorical, interrogative sentence. तो यहाँ हमें चार सेंटेंस के जो स्ट्रक्चर है एक जैसे होते हैं। वर्बल सेंटेंस हो, यस नो टाइप क्वेश्चन हो, रिटोरिकल क्वेश्चन हो या इंटरोगेटिव सेंटेंस हो। तो वर्बल मतलब वर्ब से शुरू होता है। तो देखो देयर के बाद इज, ये वर्ब है, इससे शुरुआत होगी। ओके, इससे शुरुआत होगी दिस इज से। तो ये अफर्मेटिव है तो इसका हम इज का निगेटिव करेंगे। इज या इजंट, दोनों अफर्मेटिव भी कर सकते हैं, निगेटिव भी कर सकते हैं। Is isn't there something about her, है ना। तो ये स्ट्रक्चर जो है, इस स्ट्रक्चर को हम वर्बल भी कह सकते हैं, यस नो टाइप भी कह सकते हैं, क्योंकि इसका आंसर यस और नो आता है। रिटोरिकल, रिटोरिकल मतलब इस क्वेश्चन का कभी-कभी आंसर देने की ज़रूरत नहीं होती है। मतलब तुम मुझे पागल समझते हो क्या, ऐसा अगर कोई कहता है तो हम उसको यस या नो ऐसे नहीं कहते, हम चुप बैठते हैं। इस, इस तरह क्वेश्चन को हम रिटोरिकल क्वेश्चन कहते हैं। इंटरोगेटिव मतलब यहाँ पे प्रश्न पूछते हैं। तो ये चारों का स्ट्रक्चर एक जैसा ही है। It may be worth trying, underline the modal auxiliary verb and states its function. इसमें मॉडल ऑक्सिलरी कौन है? तो मॉडल ऑक्सिलरी समझो, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स देखो, shall, should, will, would, can, could, may, might, must, ought to, used to, ये सारे मॉडल ऑक्सिलरीज है। इसमें से कोई एक भी आता है तो मॉडल ऑक्सिलरी होगा। ये मे मॉडल ऑक्सिलरी है और इसका फंक्शन क्या है? पॉसिबिलिटी, मतलब it may be worth trying, try करने के लायक है, पॉसिबल है, possibility. You must be out of your mind, तुम सच में पागल हो गए हो। Rewrite the sentence using have to, हमें हैव टू लिखना है, हैव टू यूज करना है। तो हैव टू हम कहाँ पे लिखते हैं? मस्ट, मस्ट के सिमिलर हैव टू या हैज टू होता है। मस्ट की जगह हमें हैव टू या हैज टू लिखना है। तो यू मस्ट निकालेंगे, हैव टू, यू के बाद हैव टू आता है। You have to be out of your mind. What is wrong with it, क्या गलत है इसमें? Identify the type of sentence, एक कौन सा सेंटेंस है? ऑलरेडी इसमें क्वेश्चन मार्क है, तो ये है interrogative sentence. The dolphin is in Chinon, dolphin कहाँ पे है? शिनॉन में है। इन शिनॉन के नीचे अंडरलाइन किया है। तो frame W H question to get the underline part as an answer. हमें इन शिनॉन, शिनॉन में ये आंसर चाहिए।
कहाँ है, कहाँ के लिए वेयर आता है, तो पहला वर्ड वेयर होगा। अभी बचे जो वर्ड है द डॉल्फिन इज, इसका हम वर्बल क्वेश्चन करेंगे। वर्बल मतलब ये सब्जेक्ट है और ये वर्ब है, वर्ब को हम आगे लेंगे यहाँ पे। तो where is the dolphin, dolphin कहाँ है, इसका आंसर आया in Chinon. The English will take Orleans, rewrite using be going to. तो हमें इस सेंटेंस में बी गोइंग टू लिखना है। तो बी गोइंग टू कहाँ लिखेंगे, तो विल का सिमिलर बी गोइंग टू है, मतलब विल की जगह में बी गोइंग टू लिखना है। और बी के फॉर्म्स कौन से है, बी के forms am is are, am is are है। ओके, तो हमें पहला subject the English, the English मतलब इंग्लिश पीपल या English soldiers. Okay, the English soldier जो है, अभी सोल्जर्स प्लूरल है, तो प्लूरल के बाद एम इज आर में से आर आएगा। The English are going to take Orleans. He apostrophe L L मतलब will, he will not be able to stop them. यहाँ पे हमें यूज बी गोइंग टू, फिर एक बार बी गोइंग टू यूज करना है। तो हमें समझ लिया है कि विल के बदले बी गोइंग टू आता है, बी के फॉर्म्स एम इज आर होते हैं, है ना। तो ही विल जाएगा, इज, ही के बाद इज आता है, ही इज निगेटिव है, not going to be able to stop them. Twenty fifth, Poligny, Poligny ये दो जो डॉट्स है मतलब सेड कहा, पॉलिंजी ने कहा, क्या कहा, स्लोली, स्लोली कहता है, there is something about her, उसमें कुछ बात है, it may be worth trying, वो हम ट्राई कर सकते हैं। तो राइट इन इनडायरेक्ट स्पीच, इसका हमें इनडायरेक्ट करके लिखना है। तो ये जो डॉट है इसका कहते हैं सेड, पॉलिंजी सेड, पॉलिंजी ने कहा, कैसे कहा, स्लोली, धीरे से, आहिस्ता से। क्या कहा, देखो यहाँ पे फुल स्टॉप है तो ये एसर्टिव सेंटेंस है। अगर इनडायरेक्ट में एसर्टिव सेंटेंस आता है तो हमें दैट से जोड़ना है। Poligny said slowly that there said, देखो ये सेड पास्ट में है, पास्ट है, इसका पास्ट वॉज होगा, there was something about her. Okay, यहाँ पे सेंटेंस खत्म हुआ था, तो इसका अगला सेंटेंस हमें एंड ने जोड़ना है, एंड इट, अभी देखो यह सेड पास्ट में है तो मे का past might, might be worth trying. Okay, और हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फिफ्थ है पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन।
दो मार्क के लिए, मतलब पर्सनल रिस्पॉन्स, हमें ये इसका आंसर खुद से, खुद से लिखना है। मतलब पैसेज में जो भी कंटेंट रहेगा वो कंटेंट पे डिपेंड ये क्वेश्चन होता है, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन होता है। इसका आंसर हमें पैसेज में ढूंढ के नहीं लिखना है, हमें खुद से लिखना है। देखो पैसेज में जो कंटेंट है उसके डिपेंड कौन सा क्वेश्चन है, विच आर्म्ड फोर्स, कौन सी आर्म फोर्स, आर्मी, नेवी या एयरफोर्स, ये तीनों में से कौन सी arm force if you want, अगर तुम चाहो, would like to join, join करना चाहोगे। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में से कौन सी फोर्स अगर आप चाहो तो ज्वाइन करना चाहोगे। अगर समझो तुमने लिखा I want to join army, I want to join navy, I want to join air force, then why, क्यों? ओके, ये हमें फोर फाइव सेंटेंस में ग्रामेटिकली करेक्ट लिखना है। अगर आप ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस लिखते हो तो आपको two out of two marks मिलेंगे। ओके, तो आई होप ये पूरा पैसेज, इसके ऊपर के vocabulary, ग्रामर सेंटेंसेस आपको अच्छी तरह समझ में आए होंगे। अगर आपको पैसेज अच्छी तरह समझा है तो लाइक करो, share to your friends, relatives. If you have any doubts, any questions, any suggestions, please tell me in comment box and subscribe my channel. Subscribe मतलब यहाँ पे राइट साइड में सब्सक्राइब वर्ड लिखा होता है। अगर आप पहली बार चैनल देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब को आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक बेल आइकॉन दिखाई देगी, उस पर आप क्लिक करेंगे तो ऑल, ऑल जो वर्ड आता है उसको क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट टाइम जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो have a nice day. Thanks for watching the video till the end. Best of luck for your exam. May your dream come true. God bless you. See you. Thanks.